भगवान विश्णू की विभूती एमम विश्व्य ववस्था का व्रताम शिरी प्राशर जी कहने लगे आधी काल मी महारिशियों ने जब पृतु का राज सिहासन का विशे किया तब लोग पिता महा ब्रह्मा जी ने भी क्रमा अनुसार राज्यों को विभक्त किया उन्हों को विश्णू को अधित्यों को का तथा अगनी को वसुगण का अधिपत्य पर दान करके उन्हें उनका अधिपती निक्ट कर दिया इसी तरहां दक्ष को पजापतियों का इंद्र को मरुदगंओं का और पर लाजजी को दैक्ते दानुँओं का अधिपति बनाया यम उट्रण के राज्येपद पर आशिन किया तधसमस्थ गंग का अधिपति इरावत को निश्चित किया। इसी प्रकार पक्षियों का गरूर को देविताओं का इंद्र को घुडों का राजाosit श्रवा को एंवंगों का अधिपति विश्ट को देव बनाया। सर्पों का स्वामी शेशनाग और वन्य पश्यों का राजा सिंख को बनाया, इसी तरह हिमाले को स्थावरों का राजा कपिल देप को मुनिजनों का, बाद को नख और दाड़ वालिम्रिक गण का राज्य सोब डाला, वनस्पतियों का राजा पलाक्ष को बनाया, इस तरह अन ने जाक्यों के प्रधाने की व्याख्या कर डाली राज्यों को विभक्त करते हुए ब्रह्मा जी ने सब और दिखपालों की स्थापना भी कर डाली अतहपूर्व दिशा में ब्रह्मा जी ने विराज प्रजापती के लड़के राजा सुधनवा को दिखपाल पत्परदान कि दक्षिन में कर्दम प्रजापती के बेटे राजाशंग को पद पर आसीन कराया पस्ट्रिम दिशा में उन्होंने कभी चयुत ना होने वाले राजस के पुत्रमहात्पां के तुमान की निफ्ति की उत्तर दिशा में प्रजन्य के प्रजण्य को अति दुण्धर्श निरप फिरने रोमा को अभिशक्त किया, वे अभी तक साथ दीप एवं अनेक नगरों से युक्त होकर इसी धर्ती को अपने अपने विभात के अनुसार धरम पूर्वक पालन पोशन कर रहे हैं, ये तथा दूसरे जो राजा लोग हैं या भविश्य में होंगे सभी विश्नु भग भगवान के अंच हैं, जो भी देवताओं, दैते, दानमों तथा मास, भोजियों का राजा है, पशूओं, पक्षियों, मनुश्य, सर्प, तथा नागों के अधिनायक निवक किये गए हैं, जो व्रिक्ष, परवत, ग्रहों के स्वामी निश्चित किये गए हैं तथा भू तथा सत्व अधिगुणों के अवलंबन द्वारा हिस नातन इश्वर की विश्व के सरजन के समय, उसकी रचना करते हैं इस्तिति के समय, उसका पालन भार उठाते हैं, तथा अंत है समय में काल रूप हो, उसका सहार कर डालते हैं. चार विभागों में स्रिष्टि के और चार विभाग से ही स्थिति के समय रहा करते हैं और चार स्वरूप रखकर ही वे प्रभु अंत में प्रले कर डालते हैं। वे अव्यक्त रूप विश्णु भगवान अपने एक अंश द्वारा मरीच आधिपजापती हुआ करते हैं। उनके तीसरे अंश का नाम काल, चोथे अंश है, समस्प पराणी। इस तरह में प्रभु रजवगुण विशिष्ट होकर चार तरह से स्रिष्टी के समय स्थित होते हैं। फिर वे सत्वगुण का आश्रे ग्रहन कर विश्व की स्थिती करते हैं। से काल, रूप तरह चोथे द्वारा समस्त भूत स्वरूप में हो जाया करते हैं। हे ब्रहमन विनाश करने के लिए उस प्रभु की सर्वकालिक विभाग कलपना बतलाई जाती है। ब्रहमा दक्ष आदी प्रजापति गण काल और संपून प्राणी में ये विश्व की रचना के कारण है। जो हरी की विभूतियां हैं विश्व, मन, आदी, काल तथा संपून भूत ये विश्व की स्थिति के कारण स्वरूप विश्व की चार विभूतियां है। और रूद्रकाल, अंतकार्दी और संपून जीव ही श्री विष्णु भगवान की चार विभूतियां प्रले के महानकारण बनते हैं, बिश्व के पूर्व और बीच में और प्रले तक भ्रह्मा, मरीच, आदी और विभिन जीवों द्वारा स्रिष्टी होती है, स्रिष्टी बिना ब्रह्मा, प्रड़ापती तथा दूसरे संपून प्राणी भी श्रिष्टी की रचना करने में सफल नहीं हो सकते, आते हैं काल रूप विष्णु भगवान ही श्रिष्टी के करता होते हैं, हे मैतरे इसी तरह की विष्व की स्थिति एवंप्रले में भी उन उन देव देव की चार भाग बताए हैं, हे विप्र जिस किसी से रचना होती है उस उत्पन हुए जीवन की उत्पत्ती में सदेव श्रिष्टी भगवान की देही कारण हुआ करती हैं, हे मैतरे इसी तरह जो कोई स्थावर जंगम में भूतों में से किसी का नाश करता है, वे स्वयम ही विश्व रूप भी है, विश्व की स्रिष्टी स्थिति अत्तथा अंत के समय में वे विश्णु इस तरह तीनों गुनों द्वारा प्रवत होते हैं, यद भी इनका परमपद महान निर्गुन ही है, विश्णु भगवान का यह रूप ज्यान, युक्त, व्याप में अनुखा है और वहंबी चार तरह का ही है, श्री मैतरे कहने लगे है मुनि आपने श्री विश्णु भगवान के जिस परमपत का वृतान कहाँ चार तरह का करकार है किरपा करके आप मुझको नियम पूर्वक समझाइए श्री प्राशर जी कहने लगे हैं मैत्रे जब वस्तु का जो कारण हुआ करते हैं वही उनका साधन भी है तता सभी तता अपनी जिस इच्छित वस्तु की सिद्धी की जाया करती है उसी को साध्य कहते हैं मुक्त विश्यक ज्यान ही उस परंपत का पहला भेद है जो की योगी की मुक्ति का कारण होता है कलेश बंधन से मुक्ति पाने के लिए योग अभ्यासी योगी का साध्य स्वरूप जो ब्रह्मा है उसका ज्यान ही आलंबन विज्यान नाम का दूसरा नाम होता है इन दोनों साध् युक्त ज्यान है वही मैंने तीसरा भेद बताया है हे मुनी उपर कहे गए तीनों ज्यानों की विशेष्टा का निराकारण करने के बाद अनुमत होने वाले आत्मरूप से सद्रिश्य ज्यान में विश्णु भगवान है वे ब्रह्म नाम का ज्यान उनका चोथे प्रकार का भेद है हे विपर जो योगी जन अन्य ज्यानों को छोड़ इस चोथे ज्यान में रत हो जाया करते हैं वे इस जगत के अंदर बीज का अंकुर रूप करम करने में वासना रहित हुआ करते हैं अर्थात वे व्यक्ति लोक संग्र है के हे तु करम किया करते हैं तब भी उनको नाश ता कलेश की समाप्ति होने पर जो अतिनिर्मल हो जाया करता है वे योगी उस पर ब्रह्म का आलंबन किया करता है जिस स्थान से ही उसे पुने लोटना नहीं पड़ता उस ब्रह्मा के दो रूप हैं मूर्त तता अमूर्त ये दोनों रूप एम अक्षर स्वरूप स्मस्त विश्व हैं जिस तरह एक देशिय अगनी की रोश्नी सब स्थानों में फैली रहती है उसी तरह ये स्मस्त विश्व पर ब्रह्मा विश्णू की ही शक्ती है ये विप्र ब्रह्मा विश्णू और शिव ये ब्रह्मा की मुख्य शक्तियां हैं उनसे नियून देवत शिपजाना, जनम जाना, जनम एममनाश, आदीविकल्प मैं भी यह समस्त विश्व यथार्थ में अक्षे एमम नित्ते हैं। विश्णु भगवान ही भ्रह्मा के स्वरूप और मूर्ट स्वरूप जिनका चिंतन योग आरम से पहले योगी जन किया करते हैं। विश्णु भगवान में यह समस्त विश्व पलावित है। उनके द्वारा ही इस समस्त विश्व की उत्पत्ती हुई है। उन्ही में यह स्तित है तथा स्वयम ही वे संपूर्ण विश्व है। विपर 12 साल तक कार्थिक के महिने में पुष्कर मिस्नान से जोफल प्राप्त होता है। वे सब इसके सुनने से मनुष्य को मिल जाता है। वे विश्व भगवान वर्दायक बन जाते हैं। बोलो ओम शिरी विश्व पर आया नमाम।